फ्रेंड्स, अगर आपने कोई भी integrated course किया हुआ है तो इससे रिलेटेड आज के इस video में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी आपको देने वाले हैं और बहुत ज़्यादा बच्चे जो है इस बात को लेकर के कंफ्यूज हैं, तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। वीडियो बहुत छोटी है लेकिन जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर पॉइंट ये है, यानी कि जो बच्चों का कन्फ्यूज़न क्रिएट कहाँ हो रहा है, तो वो ये है कि अगर हम कोई भी integrated course किए हुए हैं तो उसके बाद जो है हम किसी भी स्ट्रीम के लिए जा सकते हैं, यानी कि किसी भी फील्ड में किसी भी जॉब के लिए जो है हम एलिजिबल होते हैं कि नहीं। जैसे कहने का मतलब ये है कि अगर आपने जो है BSc LLB किया हुआ है, BSc LLB आपने किया हुआ है, या फिर अगर आपने BA LLB किया हुआ है, जैसा कि आप जानते हैं ये सारे ही जो है जो कोर्स हैं ये आपका एक integrated course होता है। Integrated course क्या होता है, मैंने एक वीडियो बनाई है जिसमें हमने आपको बताया है कि integrated course क्या होता है bsc B.ed वाली वीडियो में। तो integrated course वो होता है जिसमें कि दो डिग्रियाँ आप एक साथ लेते हो। लाइक यहाँ पर बीएससी के साथ आपने एलएलबी भी किया, बीए के साथ आपने एलएलबी भी किया, तो यहाँ पर जो है दो दो डिग्री आपको मिल रही है, एक बीएससी की और एक एलएलबी की, एक बीए की और एक एलएलबी की। तो इस टाइप के जितने भी कोर्सेज होते हैं, यानी कि ग्रेजुएशन साथ में हो और साथ ही साथ कोई प्रोफेशनल कोर्स भी आप उसमें जो है कर रहे हो, तो वो जो है आपका integrated course होता है। तो आप जो है या तो BSc LLB, BA LLB, या फिर जो है अगर आपने जो है bsc B.ed अगर आपने किया हुआ है, ये भी जो है आपका एक integrated course होता है। bsc B.ed आपने किया या फिर जो है BA बीएड आपने किया, इस तरीके से जो भी integrated course है, अगर आपने integrated course किया हुआ है तो एक पर्टिकुलर फील्ड होता है। फॉर एग्जांपल अगर आपने BSc LLB किया तो एलएलबी जो है ये किस फील्ड से रिलेटेड है, तो ये जो है आपका लॉयर फील्ड से रिलेटेड है, यानी कि एलएलबी करने के बाद आप जो है वकालत के फील्ड में जाएंगे, लॉयर के फील्ड में अपना करियर बनाएंगे, तो आप जो है उस फील्ड में जाएंगे। अगर आपने BA LLB किया तो यहाँ पर आपने बीए तो किया ये ग्रेजुएशन, एलएलबी भी किया तो ये भी जो है आपका लॉयर के फील्ड की तरफ ज़्यादा है। अगर आपने bsc B.ed किया तो बीएड जैसे कि आप जानते हैं ये टीचिंग का लाइन है, तो आप जो है यहाँ पर इस माध्यम से जो है आप टीचर बन सकते हैं, तो ये एक टीचिंग का फील्ड है। तो पॉइंट ये है कि जैसे मान लीजिए अगर हमने bsc B.ed कर लिया और अगर हम जो है upsc के लाइन में जाना चाहते हैं, यानी कि हम सिविल सर्विसेज का एग्जाम देना चाहते हैं, आईएएस पीसीएस बनना चाहते हैं, तो क्या इसके लिए हम एलिजिबल होते हैं? या फिर जैसे मान लीजिए कि आपको जो है बैंकिंग सेक्टर में जाना है, या फिर मान लीजिए कि आपने bsc LLB भी किया और आपको टीचिंग लाइन में जाना है यहाँ से, या फिर आपने bsc B.ed किया और आपको एलएलबी के फील्ड में जाना है, या फिर जो है मान लीजिए कि आपको कोई और फील्ड में जॉब करना है, बैंक में करना है, यूपीएससी के फील्ड में जाना है, रेलवे में जाना है, इस तरह से बहुत सारे स्ट्रीम है, बहुत सारे फील्ड है, तो क्या आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं? तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम आपको बता दें कि आप जो है कोई भी integrated course अगर आप किए हैं तो जिस फील्ड से पर्टिकुलर आप integrated course किए हुए हैं उसको छोड़ करके, यानी कि उसके अलावा आप किसी भी फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं, यानी कि आप किसी भी फील्ड में जा सकते हैं। जैसे अगर आपने bsc B.ed किया तो टीचिंग में तो आप जा ही सकते हैं, साथ ही साथ अगर आप यूपीएससी के लाइन में जाना चाहते हैं, यूपीएससी के प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप इसमें भी जा सकते हैं, आईएएस पीसीएस बन सकते हैं। जो भी है, आप जिस भी लाइन में जाना चाहते हैं, एनी जॉब के लिए आप एलिजिबल होते हैं। ऐसा बाउंडेशन कुछ भी नहीं है कि आपने bsc B.ed किया तो आप केवल टीचिंग लाइन में जाएंगे, ग्रेजुएशन जो है आपका केवल टीचिंग लाइन में ही है, या फिर आपने जो है bsc LLB किया तो आप जो है केवल लॉयर के फील्ड में जाएंगे, आपने केवल यही ग्रेजुएशन किया। नहीं, वो सारी वैकेंसीज जिसमें ग्रेजुएशन मांग रहा है तो उसके लिए आप एलिजिबल होते हैं, क्योंकि आपके पास जो है जो प्रोफेशनल कोर्स है इसके साथ साथ आपके पास एक ग्रेजुएशन डिग्री भी है जो कि सभी जॉब के लिए मान्य है जिसमें भी ग्रेजुएशन मांग रहा है। तो जो ये आपका कंफ्यूजन था कि अगर हम integrated course किए हैं तो उसके अलावा हम किसी भी फील्ड में जा सकते हैं, तो जी हाँ, आप बिल्कुल जा सकते हैं। तो I hope कि आपका जो भी डाउट था वो क्लियर हो गया होगा, और अगर अभी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को SCRIBE किए बिना मत जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.